नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में, जहाँ पे मैं हमेशा ही मूवी से रिलेटेड काफ़ी इंटरेस्टिंग अपडेट्स देता रहता हूँ। तो अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो देखिए, मैंने Aha Originals पर आई एक मूवी देखी है, उसका नाम है chaavu kaburu challaga. नाम थोड़ा अजीब है, तो अगर मैंने कुछ गलत बोला हो, कुछ गलत प्रोनाउंस किया हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। तो देखिए, उस मूवी में मेन लीडिंग रोल में आपको नज़र आएंगे आर एक्स हंड्रेड के हीरो gummakonda kartikeya और फीमेल लीडिंग रोल में आपको नज़र आने वाली हैं lavanya tripathi. तो देखिए, वैसे ये मूवी कोई एक्शन मास ड्रामा फिल्म नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, कुछ मूवीज़ ऐसी होती हैं जिनका स्क्रिप्ट बहुत ही ज़्यादा यूनिक होती है, बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट होती है, जिसको डायरेक्टर बनाने से पहले वो ये सोचता है कि भाई किस तरीके से हम इस मूवी को रिलीज़ करें, क्योंकि लोगों को पसंद आए या ना आए, कुछ ऐसी फिल्म्स होती हैं। और देखिए, ये फिल्म भी उसी श्रृंखला में आती है। अगर मैं आपसे कहूँ तो इसमें आपको ये बताया गया है कि भाई किस तरीके से हम अपने पास्ट को भूलें और किस तरीके से अपने फ्यूचर पर, अ, फोकस करें, अपने प्रेजेंट पर फोकस करें। मेनली इस फिल्म, फिल्म, फिल्म का जो कॉन्सेप्ट है वो इसी पे ही पूरा आधारित है। देखिए, एक आदमी जो मतलब डेड बॉडीज़ को ट्रांसपोर्ट करता है और तीर्थ, तीर्थ यात्रा कराता है, डेड बॉडीज़ की यात्रा कराता है, उसकी ये कहानी है और वो किस तरीके से एक विधवा औरत से प्यार करता है। कहानी इतनी सही है। अब, अब उसमें कितने सारे इमोशंस हैं, किस तरीके के डायलॉग्स हैं, किस तरीके से इमोशंस को ग्रैब कर कर दिखाने की कोशिश करी गई है, फिल्म इसी पर ही पूरी तरह से रिवॉल्व करती हुई आपको नज़र आएगी। साथ ही साथ में जो इसमें kartikeya gummakonda है, उनका रोल भी आपको काफ़ी हद तक पसंद आ सकता है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी इमोशनल सीन्स में जिस तरीके से रिएक्ट किया है, उनकी वहाँ पर एक्टिंग आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आ सकती है। इसके अलावा lavanya tripathi का रोल भले ही काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन उन्होंने भी काफ़ी अच्छे से काम किया है, ये मैं आपसे कह सकता हूँ। डायरेक्टर ने स्क्रिप्ट को काफ़ी सोच समझ कर काफ़ी अच्छे से लिखा है और उन्होंने जो, जो डायलॉग राइटिंग है इस मूवी में एक्टर्स की खासकर, तो सबने ही काफ़ी अच्छे से डायलॉग को डिस्प्ले किया है, डायलॉग को बोला है। साथ में इसमें फादर का रोल जो कर रहे हैं वो है मुरली शर्मा। उनका रोल जब आप देखेंगे तब आपको ये चीज़ समझ आएगी कि उन्होंने किस तरीके से एज अ फादर का रोल निभाया है। मतलब उन, उनका, उनके जैसा फादर का रोल शायद इस मूवी में कोई और निभा ही नहीं सकता था। आखिर के बचे हुए पंद्रह मिनट जब आप देखोगे जो कन्वर्सेशन होती है मुरली शर्मा और kartikeya gummakonda के बीच में, तो वो एक अलग ही लेवल की होती है। मतलब वो देखकर आपकी आंखों में कहीं ना कहीं रोना तो आ ही जाएगा, आपकी आंखों में आंसू आ ही जाएंगे। lavanya tripathi का रोल ज़्यादा नहीं है, लेकिन उन्होंने भी जितना भी रोल किया है उनका रोल वाकई में आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा। तो वैसे ये मूवी आपको कहीं देखने को नहीं मिलेगी, ये कल ही रिलीज़ हुई है Aha Originals के ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर, तो आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। आपको पता चल जाएगा कि वो किस तरीके से, उन्होंने किस तरीके से यार एक्टिंग करी है। मुझे थोड़ी बहुत जगह पर तो मुझे भी रोना आ गया था कि यार क्या हो रहा है, यार किस तरीके से मूवी ब-, मूवी बनाई गई है। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है कि इस मूवी को, ऐसी मूवीज़ को, ऐसे कॉन्सेप्ट को आप सपोर्ट करें, क्योंकि देखिए ऐसी मूवीज़ बहुत कम बनती है। बहुत सारी मूवीज़ ऐसी होती है जो सिर्फ कॉमर्शियल पर्पज़ के लिए बनाई जाती हैं, लेकिन ये मूवी कुछ हटकर है। इस मूवी को मैंने जब इसके क्रिटिक रिव्यूज़ पढ़े थे तब मैंने ये सोच लिया था कि इस मूवी का मैं रिव्यू ज़रूर दूंगा कि ये मूवी कैसी है, क्योंकि देखिए यूनिक कॉन्सेप्ट तो हाँ, जिस तरीके से बोला गया यूनिक कॉन्सेप्ट है। तो वन टाइम वॉचेबल फिल्म है। आप अगर kartikeya gummakonda के फ़ैन हैं तब आप एक बार तो इस मूवी को देख ही सकते हैं। तो अगर आपने Aha Originals पर ये मूवी नहीं देखी तब आप प्लीज़ जाकर देखिए और फिर मुझे बताइएगा आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो जाते जाते इतना ही कहना चाहूँगा कि मूवी से रिलेटेड ढेर सारी अपडेट्स जानने के लिए मैंने चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा।